mhabrams की सीरीज़ में आपका दोबारा से स्वागत है। आज हम आपको एक नए टॉपिक लेकर के आए हैं, बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसका नाम है आपका Motif, Motif and Theme. ये Motif क्या चीज़ होती है और Theme क्या चीज़ होती है, पहले इन दोनों में मुझे डिफरेंस समझना है, क्या वाकई डिफरेंस है या डिफरेंस नहीं है। तो इसमें डिफरेंस है। अच्छा, मैं नियमित रूप से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ mhabrams book पे, पूरी mhabrams book मैं वीडियो के माध्यम से आपको ऐसे करवा दूँगा। दूसरी चीज़ है, मैं ग्रामर पे भी इस पे वीडियो बनाता हूँ, तो आप हमारे चैनल को अगर जो सब्सक्राइब कर लेते हैं तो जितनी भी वीडियो मैं आपके जो है अपलोड यहाँ से करूँगा तो वो टाइम टू टाइम आपके पास नोटिफिकेशन उसका जाता रहेगा। तो सबसे पहले आप एक काम करो कि चैनल आप मेरा सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरी चीज़, अब आते हैं इस पर चर्चा करते हैं कि Motif और Theme क्या चीज़ होती है। अब जैसे इसको बेहद ही आप व्यवहारिक पहले भाषा में समझो, इन दोनों में एक चीज़ कॉमन है और एक चीज़ इसमें एक्स्ट्रा है। जैसे ये मान के चलो एक गुण इनके पास है, एक गुण इनके पास है। अब Motif Theme के पास एक गुण और एक्स्ट्रा हो गया, ठीक। तो यही जो एक्स्ट्रा चीज़ हो गया, यही ये चीज़ Motif से अलग करती है। वो चीज़ है क्या, वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखो, जैसे मैंने एक पोएम लिखी, ठीक, तो पोएम लिखते हो आप या कोई क्रिएशन करते हैं तो उसमें आप क्या करते हैं, उसमें कोई एक आप जो है आपका एम होता है, आप आपका एक जो है कोई आ, कहने का मतलब एक विषय वस्तु होती है कि आपको उसी के इर्द गिर्द सारी चीज़ें करनी है। अब जैसे मेरी विषय वस्तु क्या है, लव, लव मेरी विषय वस्तु है, प्रेम मेरा विषय वस्तु है, तो प्रेम के बारे में मैं इस चीज़ पूरे में जो है जिक्र कर रहा हूँ, ठीक। तो जो प्रेम के बारे में मैं इसमें जो है कर रहा हूँ, तो आप इसको जो है एक रफ लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, तो आप बोलोगे कि ये पोएम किस पे है, तो आप बताएंगे ये पोएम आपकी लव, लव Theme पे है, ठीक। लेकिन Theme एक बड़ा व्यापक शब्द है, बड़ा टेक्निकल शब्द है, इसको इतना आप जल्दबाजी मतलब समझने में इतनी जल्दबाजी मत करिए। ये जो जिसको आप Theme समझ रहे हैं एक्चुअली Theme नहीं है, ये क्या है, Motif है। अगर जो पोएम में जो चीज़ बार बार आ रही है, जिस पे आप बार बार चर्चा कर रहे हैं, मतलब लव पे आप बार बार चर्चा कर रहे हैं, तो इसको बोला जाएगा Motif. अब समझो Theme क्या चीज़ होती है। अगर जो यही पोएम है, इसी में सेम यही Motif वाली चीज़ बार बार हो रही है, मतलब लव पे मैं बार बार चर्चा कर रहा हूँ, प्लस इसमें कुछ ऐसी चीज़ में मैं मेंशन किया हूँ कि आप मेरे डॉक्ट्रिन को, इस लव वाले डॉक्ट्रिन को मानने के लिए आप बाध्य हो रहे हैं, कहीं ना कहीं आप हिप्नोटाइज हो रहे हो। तो ये जो बाध्य करने वाली चीज़, ये जो परसुएड करने वाली चीज़, या जो हिप्नोटाइज करने वाली चीज़ मैंने इसमें एडिशनल कर दी, यही इसको बना देती है Theme. तो Theme और Motif में क्या अंतर है? Theme और Motif में अंतर ये है कि Motif में चीज़ें जो बार बार रिकरेंट होती हैं वो Motif होती हैं। Theme में भी वही चीज़ बार बार जो है घटित होने वाली चीज़ें होती हैं, उसी के इर्द गिर्द आप घुमाते हैं, वो क्या होता है, वो Theme होता है। Theme में एक चीज़ आप और एक्स्ट्रा कर दे कर देते हैं कि ये परसुएड करता है। कहने का मतलब जो इसका सिद्धांत है यहाँ, जैसे लव के बारे में चर्चा कर रहा है, तो जो इसको पढ़ने वाला है या देखने वाला है तो वो इस लब के सिद्धांत को मानेगा बिना किसी तर्क के। मतलब कहने का मतलब इसमें परसुएड करने का गुण Theme में एक्स्ट्रा होता है और वो ये परसुएड करने का गुण Motif में नहीं होता है। बात समझ रहे हैं? अब आते हैं कि Motif कितने टाइप की होती है, इस पर चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहली Motif आपको यहाँ मिल रही है ubi sunt motif। ये क्या होती है? Ubi sunt motif आपकी होती है कि पहले तो आप इसको परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, ये आपका जो है क्या, इसका इंग्लिश वर्जन देखोगे तो आप निकलेगा where are formula for lamenting the vanished past. इसका एग्जैक्ट जो है इंग्लिश वर्जन ये होगा। मतलब आप इसमें क्या करेंगे, where are the snows of yesteryear. अब जैसे ये दे दिया जाएगा where are the formula lamenting vanished past, ये ऑप्शन में दे दिया गया, ये दे दिया गया, एक और कोई दे दिया गया। अब आप उस उसमें आपसे ये पूछा गया कि इनमें से कौन ubi sunt motif को फॉलो नहीं करता है, तो ये दोनों तो करते हैं। कहने का मतलब ubi sunt motif क्या है कि जिसमें आप पास्ट की चीज़ों को सोच करके उनकी जो है उनकी पास्ट की जो अच्छी चीज़ें हैं उसको सोचते हैं, सोच के थोड़ा आपको खुशी मिलती है, लेकिन जब वर्तमान से आप उसकी तुलना करते हैं कि प्रेजेंट में वो चीज़ आपके पास नहीं है, तो एक थोड़ा सा मन आपका दुख होता है। तो यही अगर जो ये इस चीज़ को आप अपनी पोएम में पूरा लेके चलते हैं, इसी के इर्द गिर्द पूरी आप जो है कहानी बनाते हैं, तो ये चीज़ बोला जाएगा कि आपने कौन सा Motif यहाँ पे अप्लाई किया, तो माना जाएगा कि आपने ubi sunt motif अप्लाई किया। लेकिन अगर जो आपकी ये चीज़, यही ubi sunt motif, मतलब ये फार्मूला दर्शकों को या जो पढ़ने वाला है उसको इतना परसुएड कर देता है कि वो हिप्नोटाइज हो जाता है, बिना तर्क लगाए वो उसको स्वीकार करना शुरू कर देता है, तो यही Motif फिर आपकी Theme बन जाती है। समझ रहे हैं? दूसरा चीज़, नेक्स्ट Motif आपको देखिए हाईलाइट नहीं किए हैं, carpe diem motif. Carpe diem motif क्या होती है? Carpe diem motif वो Motif होती है कि इस अगर जो carpe diem motif पे मैं एक पोएम लिख रहा हूँ तो इस पोएम में किस चीज़ की बार बार होने की बात होगी, तो इसमें बार बार बात होगी कि जैसे मैं अपनी प्रेमिका के लिए, पहली चीज़ तो ये लव सॉन्ग होगा, मैं अपनी प्रेमिका से बार बार यही करूँगा कि समय कम है, कहने का मतलब ज़िंदगी छोटी है, life is short, time is fleeting. कहने का मतलब ये रूठने मनाने के चक्कर में आप अपना समय बर्बाद न करो, ये न करो कि पता चला कि तुम मुंह फुलाए बैठी हो, मैं तुमको मना रहा हूँ, तो इसमें समय ज़ाया न करो क्योंकि ज़िंदगी वैसे भी छोटी है, तो ये सब झाम ताम छोड़ो, डायरेक्ट प्यार करते हैं, जो है जीवन का आनंद लेते हैं। तो अगर जो ये चीज़ आप अपने पोएम में कहते हैं, ये चीज़ आप अपना जो है करते हैं, तो आपने कौन सा Motif फॉलो किया? आपने carpe diem motif फॉलो किया। Ubi sunt motif क्या होता है ये हमने आपको बता दिया। अब aubade, ये भी एक Motif है, समझ रहे हैं, aubade motif होगा। तो aubade motif में इसको लेकर के अगर जो मैं पोएम करूँगा तो मैं अपनी जो है प्रेमिका को जगाने के लिए, सुबह के जगाने के लिए मैं सांग लिखूँगा। सुबह का जगाने का सांग अगर जो ये किसी पोएम का विषय वस्तु बनती है तो वो कौन सा Motif फॉलो करेगा, तो वो पता चलेगा aubade motif फॉलो करेगा। बात समझ रहे हैं?
और इसी Motif को पहले जो है इसको जो है आपका क्या बोला जाता है, topos के नाम से जो है जाना जाता था। अब देखो एक शेक्सपियर का जो ये हार्क हार्क लार्क, तो ये ये जो है आ, कौन सा Motif फॉलो किया, तो ये aubade motif पे ये जो है इनकी लाइन है, समझ रहे हैं। अच्छा, अब अगला आएगा leitmotif. अब leitmotif परीक्षा में पूछा कैसे जाएगा, परीक्षा में जैसे leitmotif, what is leitmotif, या leitmotif दे दिया गया, गाइडिंग Motif, मिसगाइडिंग Motif, मतलब फर्जी के तीन एग्जाम्पल जो है, फर्जी के तीन ऑप्शन और आपके बना दिए गए, समझ रहे हैं। तो उसमें से पूछा जाएगा कौन सी leitmotif को जो है डायरेक्ट इंडिकेट करती है, तो leitmotif का मतलब होता है गाइडिंग Motif. leitmotif किस लैंग्वेज का फ्रेज है, तो पता चला जर्मन लैंग्वेज का ये फ्रेज है। तो ये गाइडिंग Motif होती क्या है, जैसे मान लो फ्रांसिस बेकन के ऐसे हैं, तो फ्रांसिस बेकन का ऐसे आफ्टर बेल आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आप ऐसे, आप उसको ऐसे सुनिए। देखो फ्रांसिस बेकन ने आपको आफ्टर बेल में ये बताया था कि यात्रा की शुरुआत कैसे करनी चाहिए, आपको प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए, यात्रा अभी यात्रा शुरू नहीं हुई लेकिन यात्रा की प्रिपरेशन आपको क्या करना चाहिए, फिर यात्रा के दौरान आपको क्या चीज़ नहीं करनी चाहिए, फिर यात्रा के दौरान आपको क्या चीज़ करनी चाहिए, जब गंतव्य पर आप पहुंच गए, जन कहने का मतलब जहां आप घूमना टहलना चाहते हैं वहां आप पहुंच गए, तो वहां किन किन चीज़ों को आपको नोट करना है, किन किन चीज़ों पे आपको फोकस करना है, समझ रहे हैं, जिससे आपकी यात्रा सार्थक हो। तो अगर जो इस टाइप का कोई आप उपदेशात्मक लिटरेचर लिखते हैं तो वो किस Motif पे होगा, वो होगा आपका leitmotif पे। leitmotif का मतलब ही होता है गाइडिंग Motif. अब ये Theme के बारे में हमने आपको बता ही दिया है, तो इस इस लिहाज से आपका ये चैप्टर पूरा होता है। और आप इसको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और भी आपके जो दोस्त यार मित्र हों आप उनको जो है इसको रेफ़र करो, आप इसका आनंद लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर जो है नेक्स्ट कोई टॉपिक अच्छा सा लेकर के आते हैं। और भी जिसमें भी आपको कोई चीज़, कोई टॉपिक पे प्रॉब्लम हो, जैसे मान लो ग्रामर के कोई टॉपिक आपको समझ में ना आए हों, या mhabrams का कोई टॉपिक आपको जो है टफ लगा हो, तो आप उस पर कमेंट बॉक्स में मुझे जो है वो करिए। नेक्स्ट वीडियो आपकी आपकी जो है फरमाइश पे मिलेगी। थैंक्स।